नौ साल पहले जिस व्यक्ति का अपहरण हो गया था, जिसे बिहार पुलिस ने मृत मान लिया था और जिसके अपहरण के दोष में उसके पड़ोसी को छह महीने तक जेल में गुजारना पड़ा, अचानक से वो व्यक्ति नौ साल बाद अपने घर में पाया जाता है और जब पुलिस को इस बात की जानकारी मिलती है तो पुलिस का नींद उड़ जाता है। इस कहानी को जब आप सुनेंगे तो आप भी चौंक जाएंगे और फिर सोचने लगेंगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है। पूरी कहानी क्या है, कौन है वो व्यक्ति और कहाँ का ये मामला है, इन सब चीजों पर विस्तार से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। 28 जून 2015 को बिहार के मोकामा के कन्हाईपुर में एक व्यक्ति थाना में जाता है जिसका नाम वेद प्रकाश महतो होता है। थाने में जाकर के वो अपने पिता रामेश्वर महतो के अपहरण का एफआईआर लिखवाता है और इस बात का आरोप जो है वो अपने पड़ोसी जयराम सिंह महतो पर डाल देता है कि उसके पिता की हत्या के नियत से अपहरण की गई है। और उसके बाद पुलिस जो है छानबीन शुरू करती है, जयराम सिंह महतो को पुलिस पकड़ती है और फिर जांच के बाद जेल भेज देती है। इधर छह महीना तक जेल में गुजारने के बाद जयराम सिंह महतो को कोर्ट जो है बेल दे देता है और जयराम सिंह महतो कोर्ट से बेल पर बाहर आ जाते हैं, जेल से बाहर आ जाते हैं। और उसके बाद कहानी सीधा पहुंचती है 2024 में। 2024 में अचानक से जिस व्यक्ति का अपहरण, जिस रामेश्वर महतो का अपहरण जो है नौ साल पहले हुआ था, जिसके बारे में उसके घर वालों ने ये कहा था कि हत्या के नियत से रामेश्वर महतो का अपहरण जयराम सिंह महतो ने कर लिया है और उसके बाद रामेश्वर महतो को मृत मान लिया गया था, उसका दाह संस्कार कर दिया गया था। पुलिस भी मृत मान चुकी थी और गांव वाले भी मृत मान चुके थे। अचानक से रामेश्वर महतो जो है अपने घर पहुंचते हैं और इस बात की भनक जो है जयराम सिंह महतो को लग जाती है। अब जयराम सिंह महतो को जैसे ही इस बात की खबर लगती है वो तुरंत थाने पहुंचते हैं और इस बात की जानकारी देते हैं कि जिस कांड में उनको दोषी बता करके जेल भेजा गया था, जिस कांड में उनके ऊपर केस चल रहा है, वो व्यक्ति अपहरण उसका नहीं हुआ है और वो वापस से अपने घर आ चुका है। जैसे ही इस बात की भनक पुलिस को लगती है, पुलिस आनन फानन में वेद प्रकाश महतो के घर पर छापेमारी करती है और उसके बाद वहां से रामेश्वर महतो को बरामद करती है और फिलहाल न्यायिक हिरासत में ले लेती है। अब उसके बाद इस बात की चर्चा शुरू होती है कि अब आगे क्या, जिस दोष के एवज में जयराम सिंह महतो छह महीने का सजा काट चुके थे, जिनके ऊपर पुलिस ने चार्जशीट तक दाखिल कर दिया था। अब आगे क्या होगा, पुलिस इस बात की जानकारी देते हुए कहती है कि अब वापस से हम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे और कोर्ट को नया जांच रिपोर्ट सौंपेंगे, जिसमें रामेश्वर महतो का बयान लिया जाएगा और फिर कोर्ट के सामने ये बताया जाएगा कि उस समय जो चार्जशीट दी गई थी उसमें कुछ खामी है, त्रुटियां हैं और इस कारण से अब नया चार्जशीट दाखिल होगा और उसके बाद आगे की कार्रवाई वो होगी जो कोर्ट डिसाइड करेगा। आप इस बात को समझिए कि एक व्यक्ति के ऊपर अपहरण का केस डाला जाता है और नौ साल तक रामेश्वर महतो अपने घर से दूर रहते हैं और जैसे ही इस बात की भनक जयराम सिंह महतो को मिलती है कि रामेश्वर महतो घर पहुंचे हैं, वो पुलिस लेकर के पहुंच जाते हैं। पुलिस जब रामेश्वर महतो से पूछताछ कर रही थी तो पाया कि रामेश्वर महतो जो है नौ साल से हरिद्वार में रह रहे थे, अपने घर से दूर थे और अब अचानक से उनको घर की याद आ गई थी तो वो घर आए और ऐसे में पुलिस ने उनको पकड़ करके वापस से जेल भेज दिया है। अब इस कहानी को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपको क्या लगता है इस कहानी को सुनकर के, अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।